नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने भरोसेमंद यूट्यूब चैनल पर। आज हम आपके लिए बहुत अच्छा टॉपिक लेकर आए हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपसे हिस्ट्री के क्वेश्चंस पूछूंगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस 40 हैं एमसीक्यू पैटर्न में। हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको 5 सेकंड का समय मिलेगा। मतलब हिस्ट्री को समझ के आंसर देने के लिए 5 सेकंड के अंदर आपको आंसर डिलीवर करना है। दोस्तों क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, 100% एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, पूछे जाते रहेंगे और आपको ये क्वेश्चंस बनना चाहिए। तो सॉल्व करिए, चेक करिए क्या स्कोर आता है आपका। वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और टॉपिक इतना अच्छा है कि आप अपने ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। हर प्रश्न का सही उत्तर देने की कोशिश करिएगा। ऑल एग्जाम स्पेशल वीडियो है तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं आप इस वीडियो को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम जो है अठारह सौ अंठावन, eighteen fifty eight, option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1896 का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1896, 1896 का अधिवेशन किसके लिए विख्यात है? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था, इसके लिए जाना जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो गवर्नर जनरल जिन्हें भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है सर चार्ल्स मेटकाफ हैं। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। समुद्री व्यापार के संदर्भ में कारताज व्यवस्था का उपयोग किसके द्वारा किया जाता था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो समुद्री व्यापार के संदर्भ में कारताज व्यवस्था का उपयोग पुर्तगालियों के द्वारा किया जाता था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। कारताज एक प्रकार का लाइसेंस होता था जो समुद्र में व्यापार करने के लिए पुर्तगालियों के द्वारा दिया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। सुरेंद्र नाथ बनर्जी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? राइट आंसर क्या है बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो ऑप्शन नंबर यहां पर सही उत्तर हो जाएगा डी। इन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारण ब्रह्मो समाज की स्थापना की थी। ये बात सही नहीं है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में वापस कर दी थी, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध स्वरूप वापस कर दी थी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल के लिए किस कांग्रेस अधिवेशन को जाना जाता है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मुस्लिमों के लिए अलग मतदाता दल के लिए लखनऊ अधिवेशन 1916 वाला जो है उसे कांग्रेस का ये अधिवेशन जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। भारत में पहली यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी, बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत में पहली यूरोपीय बस्ती जो है कोच्चि में स्थापित हुई थी। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से किस राज्य ने अंग्रेजों को मुफ्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान जारी किया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा गोलकुंडा राज्य जो है, गोलकुंडा राज्य, इसने अंग्रेजों को मुक्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान जारी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ये रहा स्क्रीन पर। सलबाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सलबाई की संधि ऑप्शन नंबर बी प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बक्सर की लड़ाई ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किसके साथ लड़ी गई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बक्सर की लड़ाई ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा मीर कासिम से लड़ी गई थी। Option number A right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से भारतीय शिक्षा को मैग्ना कार्टा कहा जाता है, किस कार्य को मैग्ना कार्टा की संज्ञा दी गई है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा जो है वुड्स डिस्पैच को कहते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम किस वायसराय के द्वारा पारित किया गया बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम और शस्त्र अधिनियम लॉर्ड लिटन के द्वारा पारित किया गया। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल के दौरान कर दी गई थी? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा वायसराय लॉर्ड मेयो की हत्या। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, उनके कार्यकाल के दौरान कर दी गई थी। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन किसके लिए किया था बतलाइए। राइट आंसर क्या है? चलिए देखते हैं। तो लॉर्ड रिपन ने हंटर आयोग का गठन जो है ऑप्शन नंबर भारत में शिक्षा सुधार के लिए किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। भारतीय टंकन कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने पारित किया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय टंकन व कागजी मुद्रा अधिनियम जो है लॉर्ड कर्जन ने पारित किया था। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे मराठाओं का मैकियावेली कहा जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो मराठाओं का मैकियावेली नाना फर्नांडिस को कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। श्रीरंगपट्टनम की संधि का संबंध किस युद्ध से है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो श्रीरंगपट्टनम की संधि का संबंध जो है तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध से, माफ करिएगा तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। पूना समझौते के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और अंबेडकर जी के बीच में हुआ था। ऑप्शन नंबर ये बात असत्य है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यहां पर असत्य है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है? महाद सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो महाद सत्याग्रह का नेतृत्व डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष बॉम्बे को पुर्तगालियों से प्राप्त किया? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने बॉम्बे को पुर्तगालियों से सोलह सौ अड़सठ, सिक्सटीन सिक्सटी एट में ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, प्राप्त किया। अगला प्रश्न ये रहा आपके सामने। गुलामगिरी नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई थी बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो गुलामगिरी पुस्तक ज्योतिबा फुले के द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि किस वर्ष दी गई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि 1915 में दी गई थी, 1915 में। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय पुरातत्व विभाग को स्थायी संस्था कब बनाया गया बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारतीय पुरातत्व विभाग को 1906 में एक स्थायी संस्था बनाया गया। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, सुभाष चंद्र बोस ने अंतरिम सरकार की स्थापना कब की थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो सुभाष चंद्र बोस जी ने अंतरिम सरकार की स्थापना 1943 में की थी। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से किस आंदोलन की शुरुआत नमक कानून को तोड़ने से हुई थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो नमक कानून को तोड़ने से जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है, किस समाजवादी नेता ने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था? राइट आंसर क्या है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो समाजवादी नेता जो है जो है राम मनोहर लोहिया जी थे, जिन्होंने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है, बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर किसे बिठाया गया बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर मीर जाफर को बिठाया गया। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वदेश बंधव की स्थापना किसने की थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो स्वदेश बंधव की स्थापना जो है अश्विनी कुमार दत्ता ने की थी। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, पी मित्रा का नाम किस क्रांतिकारी संगठन की स्थापना के साथ जुड़ा हुआ है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो पी मित्रा का नाम किस क्रांतिकारी, तो अनुशीलन समिति संस्था की स्थापना से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, एकेडमिक एसोसिएशन की स्थापना किसने की थी बतलाइए।
चलिए देखते हैं। तो एकेडमिक एसोसिएशन की स्थापना हेनरी विवियन डेरोजियो ने, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा, की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बंगाल का अंतिम स्वतंत्र नवाब किसे माना जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो बंगाल का अंतिम स्वतंत्र नवाब सिराजुद्दौला को माना जाता है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता से पहले भारत के किस राज्य में प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य थी बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो स्वतंत्रता से पहले भारत के राज्य बड़ौदा में प्राथमिक शिक्षा अनिवार्य थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1896 का कांग्रेस अधिवेशन किसके लिए जाना जाता है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा भारत का राष्ट्रगीत पहली बार गाया गया था, इसके लिए अठारह सौ छियानवे का कांग्रेस अधिवेशन जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के राष्ट्रगान का शीर्षक क्या था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत के राष्ट्रगान का शीर्षक भारत विधाता, ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो भारत का राष्ट्रगान पहली बार जो है 1911 कलकत्ता में गाया गया था, राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्लासी की लड़ाई का स्थान प्लासी वर्तमान में किस राज्य में स्थित है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो प्लासी की लड़ाई का स्थान प्लासी जो है पश्चिम बंगाल में है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रसिद्ध विद्यासागर सेतु किस शहर में है बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो प्रसिद्ध विद्यासागर सेतु कलकत्ता में है, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था बतलाइए। चलिए देखते हैं। तो वेदों की ओर लौटो नारा स्वामी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा दिया गया था, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आपके 40 क्वेश्चंस हिस्ट्री के। सेकंड लास्ट क्वेश्चन पश्चिम बंगाल में था, पश्चिम बंगाल के कलकत्ता में विद्यासागर सेतु। पश्चिम बंगाल से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। हाल ही में प्रधानमंत्री जी वहां पर दौरे पर गए हैं। एक तूफान के कारण आई तबाही को चेक करने के लिए कि क्या हुआ, कैसे लोग हताहत हुए। उस तूफान का नाम क्या है, कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। अगर आप हमारे चैनल के नए व्यूअर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन करें, ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन करें। हमारे चैनल पर दिन भर में चार वीडियो अपलोड होते हैं। इन चारों वीडियोस को आप देखकर अपना नॉलेज बूस्ट कर सकते हैं, नॉलेज बढ़ा सकते हैं। इससे पहले वाले वीडियोस को देखने के लिए होम पेज पर क्लिक करिए या कमेंट बॉक्स में हमसे लिंक आप खुद मांग सकते हैं, हम आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा, हम आपके कमेंट का वेट करते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी भी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और साथ-साथ लिंक को जिस भी ग्रुप में आप जुड़े हुए हैं पढ़ाई वाले, उन सभी ग्रुप में शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे आगे भी ये वीडियो दूसरों तक पहुंचे और वो भी इस वीडियो को देखकर सॉल्व करें। मिलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जहां रहिए ज़बरदस्त रहिए। आप सभी का दिन शुभ हो।